MPK सत्ता पर काविज होने के लिए सत्ता धारी दल, BJP और कॉंग्रेस दोनों ही अपने बूथ को मजबूत करने में जुटे हैं इसके लिए BJP जहां मेरा बूथ सबसे मजबूत अभियान चला रही है तो वहीं कॉंग्रेस दिजिटल तौर पर अपने बूथ को मजबूत करने में जुटी है मध्यप्रदेस में सत्ता के सिंगासन पर कावेस होने के लिए BJP और कॉंग्रेस दोनों ने जमीनी स्तर पर तैयारियां टेज करती है इसके लिए दोनों ही पार्जिया बूथ स्तर पर अपनी पकड मजबूत कर रही है जिससे की वोटर तक अपनी पहांच बनाई जा सके अगर नीव मजबूत होगी तब ही इमारत बुलंद होती है ये बात सियासुत दान भी भली भाती जानते है शाद इसलिए बीज़पी और कॉंग्रिस दोनों ही दल बूत स्तर पर अपने को मजबूत कर रहे हैं अपनी सफलता की जमीन को पोक्ता कर रहे हैं जिसे की असफलता की कोई गुंचाइश न रहे खासकर बीज़पी उन सीटों पर खास ध्यान दे रही है ज़ा पिछली बार उसे शकस्त जहिलनी पड़ी हलागी बीज़पी का दावा है कि मध्यप्रदेश में इस बार उसकी ही सरकार बनेगी लेकिन सवाल ये कि अगर बीज़पी को भरोसा है कि एमपी में सत्ता पर वो ही काबिज होने वाली है तो फिर वो बूत को मजबूत करने की उसे जरुत क्यों पड़ी इसे आप स्विकार किया ने कर teo हुद के एक रूपया बेजते हैं और नीचे तक 15 पेसे आता है तो यह सचाई हुद गांदी विडेश में जाकर स्विकार कर रहे हैं कि अगρुपया बे पर तना दाशक में पोश्टा Finland का पोश्टा जाते खिर मोढदी जब से जब पूरे हिद्गराईयों को पूरे पेसे का लाब मिलता है ब्रस्टाचार वाला जो पिछासी पेसे का कॉंगरेस का कमीशन था खतम हो चुका है और सीधे जनता को योजनाओं का सीधे लाब मिल रहा है राशी सीधे उनके खाते में आ रही है बीजेपी की तैयारी को देखते हुए कॉंगरेस भी अक्टिव है क्योंकि उसे लगता है इस बार सत्ता की बाग दोर जनता बीजेपी को ही सौपेगी लियाजा वो भी अपनी जमीन को मजबूत करने में चुटी है दरसल इस बार वोटों की गनित को बीजेपी इस बार हर हाल में अपने पक्ष में करना चाहती है जाहे वो अल्प संथिक बर्द ही क्यों न हो शायद इसलिए बीजेपी अल्प संथिक बर्द के वोटों पर भी खास ध्यान दे रही है 2018 के सांकडे को इस बार वीजेपी बदलना चाहती है और 2013 वाला इतिहास दोहराना चाहती है जिससे की सत्ता के सिंगासन तक आसानी से पहुचा जा सके न्यूस 24 मध्यप्रदेश शतिसगर के लिए इंदोर से हेमन शर्मा की रिपोर्ट